हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ literature पर। दोस्तों, आज हम लोग जिस ग्रेट आर्टिस्ट के बारे में बात करेंगे उनकी कला सिर्फ literature तक सीमित नहीं है। विलियम ब्लेक एक ग्रेट पोएट होने के साथ-साथ एक बेहतरीन पेंटर और प्रिंट मेकर भी थे। हालाँकि उनके लाइफ टाइम में उनके काम को पहचान नहीं मिल सकी, लेकिन आज उन्हें romanticage की poetry और विजुअल आर्ट्स के महान इन्फ्लुएंसर के रूप में याद किया जाता है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं कहानी एक ऐसी शख्सियत की जिसके बारे में कहा जाता है कि he is the greatest artist Britain has ever produced. William Blake का जन्म 28 नवंबर 1757 को सोहो डिस्ट्रिक्ट लंदन में हुआ था। उनके पिता जेम्स एक होजियर थे। विलियम ब्लेक ने बहुत थोड़े समय के लिए ही स्कूल अटेंड किया और उन्हें ज़्यादातर शिक्षा घर पर ही अपनी माँ कैथरीन से मिली थी। बाइबल का ब्लेक के ऊपर बहुत ही गहरा प्रभाव था और ये जीवन भर उनका सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन बनी रही। काफ़ी कम उम्र से ही ब्लेक को विजन्स दिखने शुरू हो गए थे। उनके जर्नलिस्ट फ्रेंड हेनरी रॉबिन्सन ने लिखा है कि जब ब्लेक सिर्फ चार साल के थे तो उन्होंने विंडो के थ्रू गॉड के सिर को देखा था। कहा जाता है कि ब्लेक ने प्रोफेट एज़ेकियल को एक पेड़ के नीचे देखा था और एक विजन में उन्होंने एक ऐसा पेड़ देखा जिस पर बहुत सी एंजल्स थीं। ब्लेक के इन विजन्स का उनकी आर्ट और राइटिंग्स पर गहरा प्रभाव था। उनकी आर्टिस्टिक एबिलिटी काफ़ी कम उम्र में ही दिखने लगी थी। दस साल की उम्र में उन्होंने Henry Pass drawing school join किया और चौदह साल की उम्र में वो एक इनग्रेवर के साथ काम करने लगे। ब्लेक को टॉम्स और मॉन्यूमेंट्स की ड्राइंग बनाने के लिए वेस्टमिंस्टर एबी भेजा गया, जहां गॉथिक आर्ट्स के लिए उनका प्यार डेवलप हुआ। ब्लेक ने एटीन सेंचुरी के लिटरेरी ट्रेंड्स को फॉलो करने के बजाय एलिजाबेथन और एंशिएंट बैलेड्स को प्रेफर किया। 1779 में 21 साल की उम्र में ब्लेक ने अपनी सात साल की अप्रेंटिसशिप कंप्लीट की और एक जर्नीमैन कॉपी इनग्रेवर बन गए। वो बुक और प्रिंट पब्लिशर्स के प्रोजेक्ट पर काम करते थे। एक प्रोफेशनल पेंटर बनने के लिए इसी साल ब्लेक ने Royal Academy of Arts School of Design join किया। अपनी आर्टिस्टिक एनर्जी को एक नई दिशा देते हुए 1783 में ब्लेक ने अपनी पोएम्स का कलेक्शन पोएटिकल स्केचेस पब्लिश किया। अगस्त 1782 में विलियम ब्लेक ने कैथरीन सोफिया बाउचर से शादी की, जो कि इलिटरेट थी, यानी उन्हें पढ़ना लिखना नहीं आता था। ब्लेक ने उन्हें पढ़ना लिखना, ड्राइंग और कलर करना भी सिखाया। इसके अलावा उन्होंने कैथरीन की विजन्स देखने में भी मदद की। कैथरीन को ब्लेक के विजन्स और एक आर्टिस्ट के रूप में उनकी काबिलियत पर पूरा विश्वास था और वो हर चीज़ में उनका सपोर्ट करती थी। विलियम ब्लेक की ज़िंदगी का एक बहुत ही दर्दनाक दिन वो था जब 1787 में उनके भाई रॉबर्ट की ट्यूबरकुलोसिस की वजह से 24 साल की उम्र में डेथ हो गई। ब्लेक ने रॉबर्ट की आत्मा को शरीर से निकलकर खुशी खुशी ऊपर की तरफ़ जाते हुए देखा। ये दृश्य ब्लेक के दिमाग में बस गया और उनकी पोएट्री पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ा। हालाँकि ब्लेक एक एस्टेब्लिश्ड एनग्रेवर थे, लेकिन जल्दी ही उन्हें वाटर कलर पेंट करने का काम भी मिलने लगा और उन्होंने मिल्टन, दांते और शेक्सपियर के काम के अलावा बाइबल से जुड़े दृश्यों को भी पेंट किया। 1804 में ब्लेक ने अपना मोस्ट एम्बिशियस वर्क जेरूसलम लिखना शुरू किया और वो उसे पेंट भी कर रहे थे। इसके अलावा वो आर्ट एग्जीबिशंस में भी अपनी पेंटिंग्स प्रदर्शित करने लगे, लेकिन उन्हें कोई सफलता नहीं मिली। बल्कि आलोचकों ने उनके काम को ए डिस्प्ले ऑफ़ नॉनसेंस कहकर खारिज कर दिया। इतना ही नहीं, ब्लेक को एक अनफॉर्चुनेट ल्यूनेटिक भी कहा गया। ब्लेक इन रिव्यूज़ और लोगों की बेरुखी से काफ़ी निराश हो गए और उन्होंने सफलता पाने का प्रयास करना भी छोड़ दिया। साथ ही साथ वो गरीबी, गुमनामी और मानसिक असंतुलन में डूबते चले गए। फिर भी किसी तरह ब्लेक ने 1819 में a series of visionary heads की स्केचिंग शुरू की। उनका कहना था कि जिन ऐतिहासिक और इमेजिनरी फिगर्स के स्केच उन्होंने बनाए हैं, वो वास्तव में उनके सामने आकर बैठते थे। अपने आखिरी सालों में ब्लेक एक अनडायग्नोज्ड बीमारी से जूझ रहे थे, जिसे वो एक ऐसी बीमारी कहते थे जिसका कोई नाम नहीं है। ट्वेल्थ अगस्त 1827 को उनकी डेथ हो गई। ज़िंदगी भर नाकाबिल समझे जाने वाले विलियम ब्लेक आज लिटरेरी और आर्टिस्टिक फ़ील्ड में एक महान शख्सियत के रूप में जाने जाते हैं और उनकी आर्ट और राइटिंग की विजनरी अप्रोच ने बहुत से आर्टिस्ट और राइटर्स को इंस्पायर किया है। यहाँ पर विलियम ब्लेक के मेजर वर्क्स दिए हुए हैं, आप इनको भी ज़रूर देख लीजिएगा, ये एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही।